हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-101 का UNIT 8 पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे अफ्रीका की। अफ्रीका चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले हम यहाँ के क्वेश्चंस के बारे में बात करते हैं कि किस तरह के क्वेश्चंस इस चैप्टर के अंदर में बनकर आते हैं। यहाँ पर हम बात करते हैं कि मिस्र में पिरामिड बनाए गए, तो पिरामिड बनाने की अवधारणा क्या थी, धर्म के संदर्भ में पिरामिड की क्या मान्यताएं थी, राजा का जो शव होता था, मृत शव, वो पिरामिड में क्यों रखा जाता था, लोगों की उसके पीछे क्या मान्यताएं थी, उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। मिस्र में जो राजा थे उनकी प्रशासन व्यवस्था किस प्रकार की थी, वो किस प्रकार से प्रशासन व्यवस्था को चलाते थे, प्रशासन व्यवस्था चलाने की पद्धति किस प्रकार की थी, उसके बारे में यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है। अफ्रीका के अंदर में दुल्हन का मूल्य का अर्थ क्या है, जो एक लड़की का पिता है जब लड़की की शादी करता है तो किस प्रकार से अपनी लड़की का मूल्य निर्धारण करता है, जिसको हम दुल्हन के मूल्य के लिए बोलते हैं, वो किस प्रकार के हैं, इसके बारे में यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है। एक अफ्रीकी फैमिली के पास जो भी पशु है उसको किस प्रकार से पशुधन के लिए देखा जाता है, पशुधन का क्या अर्थ है, किस प्रकार से पशुधन का अर्थ निकाला जाता है, उसके बारे में यहाँ पे टॉपिक्स बनकर आते हैं और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी बनते हैं। साथ साथ में अफ्रीका की जो व्यापार व्यवस्था है, जो उनकी अर्थव्यवस्था है, किस प्रकार से विकसित हुई, उस समय पर व्यापार पद्धति किस प्रकार की थी, अर्थव्यवस्था का विस्तार किस प्रकार से हुआ, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस बनकर आते हैं। मेनली 4 से 5 टॉपिक हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, बट इतनी ज्यादा एग्जाम में पूछे नहीं जाते हैं, कई बार रफली एक दो क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, तो आपको उसके हिसाब से डिटेल में यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, डिटेल में इस चैप्टर को कवर करते हैं। बट यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करने से पहले सभी व्यूवर्स से, सभी The E Nub के परिवार से एक रिक्वेस्ट रहेगा, अगर हमारा ये वीडियो आपके लिए थोड़ा सा भी अगर वैल्यूबल लगता है, 1% भी वैल्यूबल है, तो आप हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। और आपके एक एक लाइक शेयर सब्सक्राइब से होना कुछ नहीं होता, हमें मोटिवेशन मिलता है कि हम और अच्छे से मेहनत करें और आपके लिए अच्छे से वीडियो बना सकें। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों तक पहुंचाइएगा जिससे उन्हें भी बेनिफिट हो सके। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बात करूं नील घाटी की सभ्यता के बारे में। मिस्र को ही नील घाटी की सभ्यता कहते हैं। मिस्र की सभ्यता आ जाए या क्वेश्चन में आ जाए नील घाटी की सभ्यता को बताइए, नील घाटी की सभ्यता में पिरामिड का क्या अर्थ था, या धार्मिक संदर्भ में नील घाटी सभ्यता का पिरामिड का क्या अर्थ था, इस तरह से क्वेश्चन बनकर आए तो आपको मिस्र के ही बारे में बताना है, ठीक है, क्योंकि मिस्र में ही नील नदी बहती है जिसके कारण से नील घाटी सभ्यता बोला जाता है। एक चीज आप ये भी देखोगे, अगर आप हिस्ट्री के स्टूडेंट हो, ये भी नोट करोगे कि जितनी भी सभ्यता पनपी, जितनी भी सभ्यता विकसित हुई, चाहे आप हड़प्पा सभ्यता की बात करो, चाहे किसी और सभ्यता की बात करो, सारी सभ्यता किसी ना किसी नदी के किनारे विकसित हुई। उसी कारण से यहाँ पे मिस्र के अंदर में जो सभ्यता, मिस्र की सभ्यता जो पूरी थी, पिरामिड व्यवस्था हम देखते हैं, वो कहीं ना कहीं नदी के किनारे विकसित हुई। कौन सी नदी के किनारे? तो नील नदी के किनारे विकसित हुई, जिसके कारण से हम नील सब नील घाटी की सभ्यता बोलते हैं। जिस तरह से हड़प्पा सभ्यता देखते हैं, सिंधु घाटी की सभ्यता, क्योंकि सिंधु नदी के किनारे वो विकसित हुई थी, ठीक है। तो कब का ये टाइम पीरियड माना जाता है? तो 3000 ईसा पूर्व के पहले का टाइम पीरियड के हिसाब से हम इसको डिनोट करते हैं। यहाँ 332, यहाँ पे सबसे पहले हम बात करें कि शासन व्यवस्था किस प्रकार से रहा, किस किस ने शासन किया, इसके बारे में मैं डिस्कस करूं तो 332 ईसा पूर्व में 31 राजवंशों ने यहाँ पे शासन किया। 332 ईसा पूर्व तक यहाँ पे 331 राजवंशों ने राज कर चुके थे, अलग अलग राजवंशों ने। रोम वासियों ने 30 ईसा पूर्व से लेकर 345 ईसा पूर्व तक राज किया। अरबों ने 642 से लेकर 1517 ईसा तक यहाँ पे मिस्र में राज किया। ठीक है, सत्रह में, ठीक है, फ्रांसीसियों का प्रवेश हुआ। फिर अठारह में उस पर अंग्रेजों का कब्जा हो गया। ठीक है, इस तरीके से पूरा यहाँ पे मिस्र के अंदर में शासन व्यवस्था चलता है कि किस प्रकार से चला। जहाँ पे 332 ईसा पूर्व तक में हम देखते हैं कि 31 अलग अलग राजवंशों ने राज किया, फेरोस अलग अलग जो राजवंश थे वो यहाँ पे आ जाते हैं, फिर रोमवासी आते हैं, फिर अरब आते हैं, फिर फ्रांसीसी आते हैं और अठारह में एंड में यहाँ पे अंग्रेज आते हैं, जहाँ पे अंग्रेज अपना साम्राज्य स्थापित करते हैं। ठीक है, यहाँ पे इस तरह से कॉलोनी अपनी स्थापित करते हैं। ठीक है, समझ में आता है। उसके बाद यहाँ पे हम बात करें तो मिस्र के अंदर में जो पहला पिरामिड बना था तीसरे राजवंशों के द्वारा बनाया गया था। यहाँ पे 31 राजवंशों ने राज किया था, यहाँ पे तो तीसरा राजवंश था और उसके दूसरे राजा द सोसर, ठीक है, द जोसर करके यहाँ पे द सोजर करके दो जो राजा थे उनके द्वारा यहाँ पे बनाया गया था। ठीक है, तीसरे राजवंश के दूसरे राजा के द्वारा पहला पिरामिड बनाया गया था। उसे सक सक्का से सीढ़ीनुमा पिरामिड के रूप में जाना जाता है। उससे पहले जो पिरामिड था उसको क्या कहा जाता है, सक्का से सीढ़ीनुमा पिरामिड। ठीक है, गीजा में भी कई पिरामिड बने हुए हैं, ये आपको पता होगा, गीजा का पिरामिड के नाम से जाना जाता है। मिस्र के अंदर में पिरामिडों का शहर बोला, बोला जाता है और आज तक भी पिरामिड का जो रहस्य है वो हम सुलझा नहीं पाए हैं कि बनाने का पर्पस क्या था। और उस समय पे जो आधुनिक तकनीक आज के समय में नहीं कर सकती है वो उस समय पे बनाया गया था। अगर हम किसी और वीडियो में डिटेल में मिस्र के पिरामिड के बारे में चर्चा करेंगे जहां पे हम समझेंगे कि मिस्र के पिरामिड है किस प्रकार के, उनकी खासियत क्या है, उसके बारे में जानेंगे। बट यहाँ पे आपको बस इतना माइंड में सेट करके चलना है कि जो आज का आधुनिक तकनीक है, जो हम इस समय कलयुग में जी रहे हैं, जो हमारे पास इतनी सारी तकनीक है, वो भी आज के समय में मिस्र का पिरामिड नहीं बना सकता है जो उस समय पे बनाया गया था, जहां पे कोई तकनीक एग्जिस्ट नहीं करती थी। ठीक है, अगर हम बात करें गीजा में भी कई पिरामिड बने हुए थे जिन्हें कूक, खुकू, खाफेर और मेनू कुकुर नाम, मेनुकूरे नाम से फोरो फोरेहो ने बनवाया था। ठीक है, इस राजा के द्वारा, फोरोहो के राजा के द्वारा यहाँ पे कूफ, कुकू, खुफू, खारेफ और मेनकूरे नाम के अलग अलग पिरामिड बनवाए गए थे। पिरामिड मुख्यतः क्या होता था, तो राजा के जो मृत शरीर होता था उसको रक्षित करने के लिए, उसको सुरक्षित रखने के लिए बनाया जाता था। मृत राजा के रक्षित शव को सुरक्षित रखने के लिए बनाया जाता था। जो भी राजा मर गया उसका जो मृत शरीर है उसको रखने के लिए वहां पे बनाया जाता था। पिरामिड में ईश्वर और मृत राजा की पूजा के लिए मंदिर का भी निर्माण किया जाता था। उसमें शासकों और सेवकों की पत्नियां, कभी-कभी बच्चों को भी दफनाया जाता था। जो भी शासक है, जो भी राजा है, उसके वहां पे जो सेवक है उसको भी वहां पे दफनाया जाता था, पत्नियों को भी वहां पे दफनाया जाता था, कभी-कभी बच्चों को भी दफनाया जाता था। इसके पीछे रीजन क्या होता था उसके बारे में भी डिस्कस करते हैं। उसके भीतर राजा की जरूरतों की सारी वस्तुएं रखी जाती थी। जो भी वस्तुएं हैं राजा की, अगर मान लो उसका गहना जेवर, अगर उसको मान लो किसी तरह का सिगार बीड़ी पीने का शौक है, कुछ अच्छा खाने का शौक है, तो वो भी चीजें रखी जाती थी।
बाद के शासक के पिरामिड में बगल में सामंतों के पिरामिड भी बनाने लगे। जो आगे आने वाले समय में क्या हुआ कि जो शासक के साथ साथ में पिरामिड जो बनते थे वो सामंतों के भी बनाए जाने लगे, सामंतों को भी उसमें रखा जाता था। मिस्रवासी मृत्यु के बाद जीवन में विश्वास रखते थे। जैसे देखो कि अलग अलग धर्म के अंदर में अलग अलग आइडियोलॉजीज होती हैं, अलग अलग अवधारणाएं चलती हैं, ठीक है। तो मिस्र के जो लोग थे उनका ये मानना था कि मृत्यु के बाद जीवन संभव है, जिसके कारण से जो राजा होते थे उनको देवता के समान माना जाता था, देवता के समान पूजा जाता था, ठीक है। इसके कारण से राजा का जो शव होता था वो पिरामिडों में रखा जाता था, क्योंकि उनका मानना था कि अगर राजा जीवित हुआ तो उसकी जो जरूरतों की चीजें हैं वो उसे मिलनी चाहिए। इसके कारण से वहां पर उसकी जरूरत की चीजें भी रखी जाती थी। जो भी उसके नौकर नौकरानी जो हैं, उसके जो आसपास में रहने वाले जो सेवक सेविका हैं, उनको भी वहीं पर रखा जाता था। रीजन ये रहता था कि अगर राजा को जरूरत पड़ी तो सेवक सेविका नहीं रहेंगे तो फिर कौन उसकी मदद करेगा, तो उनको भी मृत्यु के बाद वहां पर ही दफनाया जाता था। उनकी पत्नियों को रखा जाता था, उनके बच्चों को रखा जाता था, मतलब एक प्रॉपर व्यवस्था जो होती थी उसको रखा जाता था, ठीक है। यही कारण था कि मृत राजा के साथ उसकी जरूरत की वस्तुएं भी दफनाई जाती थी। जो भी वस्तुएं होती थी उसकी जरूरत की वो भी उसको दफनाई जाती थी। इसका रीजन सबसे बड़ा ये रहता है क्योंकि जो लोग थे उनका ये मानना था कि भैया राजा तो मर गया पर उसकी दोबारा जीवन मिल सकता है, उसको वापस जीवन दान दिया जा सकता है, उसको जीवन मतलब पुनः जीवन हो सकता है, जीवित हो सकता है। इसके कारण से उसकी जरूरत की चीजें होनी चाहिए। अगर एक आम लोग है, ठीक है, आप दोबारा जीवित हो गए तो आपका अगर सामान नहीं मिला तो आप क्या कर लोगे, पर एक राजा है अगर दोबारा जीवित हुआ उसकी चीजें नहीं मिली, उसकी जरूरत की चीजें, तो तो सजा देगा ना पीपल लोगों, जो भी उसकी जनता होगी। तो उसके कारण से लोगों की अवधारणा होती थी कि दोबारा पुनः जन्म होगी, ठीक है, तो लोग राजा जो है उसकी जरूरत की चीजें उसके पास होनी चाहिए। इसके कारण से पिरामिड का निर्माण किया जाता था जिसमें उसके सबको सुरक्षित रखा जाता था और उसकी जो जरूरत की चीजें होती थी, जो डेली की चीजें होती थी, वो भी वहां पर रखी जाती थी, ठीक है। बाद में मृत राजा की पूजा प्रारंभ शुरू हो जाती थी। जो भी राजा मरता था समय के साथ में उसकी पूजा भी आरंभ की जाती थी। सार्वभौमिक होने के कारण से सूर्य देवता को भी लोगों ने स्वीकार करते थे। जो उस समय जो सार्वभौमिक मतलब क्या, सभी जगह अवेलेबल थे, सभी के लिए समान थे, ठीक है, सार्वभौमिक थे, सभी के लिए एक जैसा थे। तो सूरज के जो देवता थे, सूर्य देवता, उसको भी वहां पे स्वीकार करते थे, उसकी भी लोग वहां पे मानते थे, उसकी अवधारणा पूजा करते थे। कई बार स्थानीय मंदिर में राष्ट्रीय प्रतीकों की भूमिका भी अदा करते थे, ठीक है। बाद में यह मंदिर आर्थिक और राजनीतिक भूमिकाएं अदा करने लग जाती है। मंदिर का जो पुजारी होता था केवल धार्मिक भूमिका ही नहीं निभाता था, बल्कि उसे कुछ प्रशासनिक जिम्मेदारियां भी सौंपी जाती थी। किस प्रकार की प्रशासनिक जिम्मेदारियां? तो जमीन, पशुधन, परिवहन और आदि की देखभाल करना तथा न्याय प्रदान करने जैसी जिम्मेदारियां मंदिर के पुजारियों के पास होता था। फेरोह जो होते थे पृथ्वी पर ईश्वर के दूत के दूत के रूप में शासन करते थे। जो राजा होते थे मिस्र के अंदर में उसको फेरोह के नाम से जाना जाता था और उन्हें अपने आप को ईश्वर के दूत कहते थे कि भैया I am the messenger of the god, ठीक है, मैं यहाँ पे ईश्वर का भेजा हुआ दूत हूँ, तो मैं जो बोल रहा हूँ ईश्वर बोल रहा है, या फिर जो ईश्वर बोलना चाहता है वो मैं बोल रहा हूँ, अगर मैं जो शासन कर रहा हूँ ईश्वर के द्वारा शासन कर रहा हूँ, ठीक है। कई सारी मूवी हॉलीवुड के अंदर में बनी हुई है जहाँ पे मिस्र के जो गॉड्स थे, ठीक है, फेरो और खातून, उनके बारे में बता रखा है, बहुत अच्छे तरीके से डिटेल में दे रखा है। तो अगर आपने नहीं देखा है कोई मूवी तो उसको देखोगे तो बहुत अच्छे से नॉलेज मिलेगा कि किस तरीके से लोगों की मान्यताएं थी।
उसमें होरस के रूप में जाना जाता था। उन्हें जो भी दूत होते थे ना, जो भी राजा होते थे, जो शासन करते थे, उन्हें होरस के रूप में जाना जाता था। सम्राट सेम सेटर्स के सेम <clears throat> सेरेट प्रथम का कहता है कि जो मतलब ये सम्राट थे सेम सरेटे प्रथम का कहना था कि ईश्वर ने मुझे पृथ्वी पर गडरिया बनाकर भेजा है, ठीक है, ताकि मैं सब कुछ व्यवस्थित कर सकूं। कहने का मतलब क्या कि भैया जैसे हमारे प्रधानमंत्री जो नरेंद्र मोदी जी हैं वो क्या कहते हैं, मैं चौकीदार हूँ। चौकीदार का काम क्या क्या होता है कि भैया वो देखभाल करना, ठीक है, चौकीदार का काम तो क्या होता है, देखभाल करना, चौकीदारी करना, ठीक है, मतलब कोई चोरी ना कर सके, ये अपने आप को उस तरीके से डिनोट करते हैं प्रधानमंत्री जी। सेम उसी तरह से जो सम्राट सेम सरेट थे प्रथम, उनका ये कहना था कि भैया भगवान ने मुझे क्या बनाकर भेजा, गडरिया बनाकर भेजा। गडरिया क्या करता है, जितने भी भीड़ बकरी होती है उनकी देखभाल करता है, कोई भी अपने मार्ग से भटके ना, कोई भी इधर से उधर खोए ना, ये काम करता है गडरिया, ठीक है, उनको सुरक्षित ले जाता है, सुरक्षित लेकर आता है। तो यहाँ पे जो सेम सरेट थे प्रथम, उनका ये कहना था भैया ईश्वर ने मुझे गडरिया बनाकर भेजा है ताकि मैं सब कुछ व्यवस्थित कर सकूं, सही तरीके से रख सकूं, सही तरीके से चला सकूं, ये उनका मानना था, ठीक है। मतलब एक तरीके से वो अपने आप को ईश्वर के दूत के तौर पे प्रोजेक्ट करते थे कि I am the messenger of the God, इस तरीके से। राजा की, राजा से उम्मीद की जाती थी कि वह समाज को, समाज के अंदर में व्यवस्था बनाकर रखेगा, सही तरीके से चलाएगा। मिस्रवासी राजा को देवी पुरुष के रूप में मानते थे। राजा के उत्तराधिकारी का प्रश्न निर्विवादित था। उत्तराधिकारी में सबसे बड़े बेटे जो होते थे वो गद्दी पर बैठने के लिए नियम होता था, पर कई बार इस नियम का उल्लंघन भी किया जाता था। राजा का जो सबसे बड़ा बेटा होगा वही गद्दी पर बैठेगा, इसका नियम रहता था। सेठी प्रथम और रामसेस द्वितीय के द्वारा ऐसा नियम को उल्लंघन किया गया, ठीक है, जिनके बारे में कहा जाता है कि इन्होंने उत्तराधिकार के नियम जो था उसका उल्लंघन करके गद्दी प्राप्त किया था। दो राजाओं ने, सेठी प्रथम ने और रामसेस द्वितीय ने, ठीक है। इन्होंने क्या किया था, जैसे उत्तराधिकारी का नियम क्या है कि जो बड़ा बेटा होगा वही गद्दी पर बैठेगा, पर ये छोटे होते हुए भी उसको उत्तराधिकारी का नियम उल्लंघन करते हुए भी इनको गद्दी मिली थी, जिसके कारण से यहाँ पे हम इसके बारे में बात करते हैं। महारानियों की जो शाही पिरामिड होते थे उसमें स्थान मिलता था, जो महारानी होती थी उसको राजा के साथ में शाही पिरामिड में मृत्यु के बाद स्थान दिया जाता था। साम्राज्य लोगों को न्यायदाता एवं व्यवस्थापक होता था। जो भी साम्राज्य है जिसमें वो लोग रहते थे उसकी एक इमेज होती थी कि न्यायदाता के तौर पे वहां पे न्याय मिलेगा और व्यवस्थापक के तौर पे जहां पे सारी व्यवस्था चलाई जाएगी, जहां से इसका एक इमेज रहती थी लोगों के मन में। उत्पादन का देखभाल, कानून व्यवस्था आदि की देखरेख राजकुमार और पुरोहितों द्वारा किया जाता था। कभी कभी राजकुमार को सेना नायक की जिम्मेदारी भी दी जाती थी। मिस्रवासी पेपिरस पे, पेपिरस क्या होता है, जो एक प्रकार का पेड़ था जिसका प्रयोग लेखन के लिए किया जाता था, और इसी कारण से, पेपिरस के कारण से जो मिस्र की लेखन कला है उसे पेपिरस के नाम से जाना जाता है, ठीक है। लिपियों को सीखने के लिए विद्यालय भी खोले गए थे। उस काल में किसी पद को प्राप्त करने के लिए लेखन का ज्ञान अनिवार्य शर्त होती थी। किसी को कोई पोस्ट मिल रहा है कि भैया ये वाला व्यक्ति ये चीज संभालेगा, तो उसके लिए लेखन कला बहुत ज्यादा अनिवार्य रहता था।
लिपिकों द्वारा शासन का कार्य लेखा जोखा संभाला जाता था। जो लिपिक होता था उनके द्वारा शासन का कार्य और लेखा जोखा जो भी चीजें लिखने पढ़ने का होता था वो काम संभाला जाता था। निचले तबके के लोग मजदूरी क्या करते थे। मिस्रवासी पहिए का उपयोग नहीं जानते थे, वो नहीं करते थे। इसी कारण से इमारत बनाने के लिए भारी भरकम सामानों को ढोने का काम मजदूर ही किया करते थे। बाद में मैदानों की उपज इतनी हुई, ठीक है, मैदानों की मैदानों में उपज इतनी होती थी कि एक वर्ष की फसल फसल से ही बड़ी बड़ी इमारतें खड़ी की जा सकती थी, ठीक है, ये माना जाता था। मजदूर कृषि का कार्य भी करते थे, ठीक है, मजदूरी के साथ साथ में कृषि का कार्य भी मजदूरों द्वारा किया जाता था। पहिए के अभाव के बावजूद परिवहन व्यवस्था सुव्यवस्थित थी। यहाँ के लोग परिवहन के लिए जल मार्ग का उपयोग करते थे, नील नदी का उपयोग करते थे, जल मार्ग का उपयोग करते थे। उन्हीं के माध्यम से खेतों में अनाज और भंडार गृह तक लाया जाता था, पहुंचाया जाता था। जो भी खेतों के अनाज होते थे वो भंडार गृह तक लाया जाता था। तो यहाँ पे जो नॉर्मली जो ऊपर में हमने मिस्र के बारे में पढ़ा, जहां पर हमारा ये चीजें क्लियर हो जाती है कि मिस्र के अंदर में जो पिरामिड का धार्मिक विशेषता क्या थी, किस प्रकार से बनाया जाता था, मतलब क्या राजा का संपेक्ष में, राजा के संपेक्ष में किस प्रकार की पिरामिड की अवधारणा थी, वो समझ में आया। एक राजा के द्वारा किस प्रकार से मिस्र की पिरामिड व्यवस्था या फिर प्रशासन व्यवस्था को लीड की जाती थी, वो समझ में आया। नॉर्मली अगर कोई भी क्वेश्चन मिस्र रिलेटेड इस चैप्टर के अंदर में बनकर आता है, या फिर पिरामिड व्यवस्था का पूछे या फिर वहां का पूछे प्रशासन व्यवस्था के बारे में, तो आपको पूरा ही सेगमेंट जो मिस्र का मैंने पढ़ाया है वो आपको यहाँ पे डिफाइन करना है, बताना है। ये पूरा सेगमेंट ऊपर से लेकर नीचे तक का जो पूरा सेगमेंट है ना, यहाँ तक पूरा यहाँ पे आ जाएगा आपके मिस्र के अंदर में, ठीक है। यहाँ तक आपको पूरा मिस्र का बता के चलना है। अब यहाँ पे हम बात करने वाले हैं पश्चिम अफ्रीका के बारे में, अफ्रीका के लेकर। देखो पश्चिम अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका, दो टॉपिक यहाँ पे बनते हैं। पश्चिम अफ्रीका में जो पाषाण युग और लोह युग सभ्यता थी वो मानव बस्तियां वहां पे प्राप्त होती हुई दिखती हैं, ठीक है। आधुनिक मशीनरी जो थी, ठीक है, मशीनरियां जो थी वो भी पश्चिम सीमा से लेकर आधुनिक नाइजीरिया की पूर्व सीमा तक का क्षेत्र जो था आमतौर पर पश्चिम अफ्रीका के रूप में जाना जाता है, ठीक है। अरब के प्रभाव से पूर्व, अरब के प्रभाव से पूर्व यहाँ पे कुछ राजतंत्रों का विकास हुआ, ये भी माना जाता है। उन राजतंत्रों में काव काव और मालेल घाना आदि तो कनेम इनमें प्रमुख थे, ठीक है। जो कौन कौन से राजतंत्र थे जहां पे इनका विकास हुआ, तो काव काव, मालेल घाना और कनेम करके ये प्रमुख राजवंश थे, राजतंत्र थे जो अफ्रीका के अंदर में, पश्चिमी अफ्रीका के अंदर में विकसित हुए। बाज नहर और शहर का विकास हुआ, नगर और शहर का विकास हुआ, सॉरी नगर और शहरों का विकास हुआ, शहरी शहर का केंद्रीकरण के रूप में विकास हुआ। बाजार केंद्रीय और बाजार व्यापार केंद्र का एक दूसरे से जोड़ा जाता था, जो बाजार केंद्र था और व्यापार केंद्र, बाजार केंद्र एवं व्यापार केंद्र होता क्या है? बाजार केंद्र जहां पे मार्केट लगता है, एक तरह से सेंट्रलाइज मार्केट, पूरी तरह से हब, ठीक है। जैसे मान के चलो साड़ियां हमें खरीदना है, कपड़ा खरीदना है, तो सबसे बड़ा दिल्ली के अंदर में कपड़ा मार्केट कहाँ पे है, तो गांधी जो गांधी मार्केट है, गांधीनगर जिसे हम बोलते हैं, वो कपड़ा का सबसे बड़ा मार्केट बन जाता है। तो व्यापार केंद्र, वो बाजार केंद्र हुआ, ठीक है, जहां पे खरीदते हैं। और व्यापार केंद्र का क्या हुआ, जहां से हर जगह के अलग अलग तरह के व्यापारी आते हैं, जहां पे हर तरह का माल उपलब्ध है, तो उसे व्यापार केंद्र के तौर पे कहते हैं। तो दोनों को जोड़ने का काम करता था, एक जगह से दूसरी जगह, जहां पे एक तरफ तो पूरा मार्केट में बिक रहा है, मतलब पूरा तैयार माल बिक रहा है, और दूसरी जगह क्या कच्चा मटेरियल लाना ले जाना और जो व्यापारी द्वारा पूरा लीड किया जा रहा है फर्स्ट टू एंड तक का जो पूरा प्रोसेस है उसके द्वारा लीड जा रहा है, किया जा रहा है, तो उसको हम व्यापार केंद्र के तौर पर यहाँ पे देखते हैं। विकसित कृषि के कारण ही नगर और शहर का अस्तित्व देखने के लिए मिल जाता है। अगर कृषि व्यवस्था विकसित नहीं रहती तो वहां पे नगर और शहर का अस्तित्व हमें देखने के लिए नहीं मिलता, ये भी माना जाता है। राजतंत्र सेनेगल तथा नाइजीर नदी के मध्य दक्षिणी सहारा के छोर पर विकसित हुआ, ये देखा जाता है। आय का मुख्य स्रोत जो था सहारा पार व्यापार मार्ग था। जो सहारा को पार करने के बाद जो व्यापार मार्ग था वो आय का मुख्य स्रोत के तौर पे देखा जाता है। उनके पास सोना, हाथी के दांत और अन्य कृषि उत्पाद भी थे। उनके पास नमक की कमी थी। लोहे लोहा उनके पास पर्याप्त मात्रा में था, जिसके बदले वो तांबा और अरबी लोहा खरीदते थे। ये दास भी बेचा करते थे। पाना एक शक्तिशाली राजशाही था। पाना एक नाम का पाना एक शक्तिशाली राजशाही वंश के तौर पे जाना गया, ठीक है। उसकी राजधानी कुंबी सालेह थी, जो दो भागों में विभाजित थी। उसमें मिट्टी, उसमें एक भाग में मिट्टी का बना राजा का महल था, जबकि दूसरे भाग में पत्थर एवं घर एवं मस्जिदें थी। दूसरे भाग में पत्थर के घर एवं मस्जिदें देखी जाती हैं। यहाँ पे हम किसकी बात कर रहे हैं? पाना की बात कर रहे हैं, पाना की राजधानी की बात कर रहे हैं, ठीक है। राजा को ईश्वर के प्रतिनिधि के रूप में देखा जाता था। राजा को संगडांग दंडवत करने की परंपरा थी। राजा के पास विशाल सेना हुआ करता था, जिसका प्रयोग वो व्यापार मार्ग को नियंत्रित करने के लिए करता था। व्यापार मार्ग एक आय का प्रमुख स्रोत होता था, जिसके कारण से राजा उस पर हमेशा नियंत्रण भी रखता था। इस प्रकार जो इस प्रकार समाज की समृद्धि और का बड़ा कारण बन जाता है। जो समाज के अंदर में समृद्धि होता है या विकसित विकसित देखा जाता है, वो ये कारण रहता है। व्यापार मार्गों पर राजा का नियंत्रण रहता था। घाना राजशाही में कृषि उन्नत अवस्था थी। जो कृषि व्यवस्था थी बहुत ज्यादा विकसित देखी जाती है घाना के अंदर में। साथ साथ में देखोगे सहारा व्यापार मार्ग पर उनका नियंत्रण रहता था। परिणाम स्वरूप यह समृद्ध राजतंत्र था। उत्तर से दक्षिण नमक जाता था, उत्तर से दक्षिण की ओर, ठीक है, नॉर्थ से साउथ की ओर क्या होता था, नमक जाता था, ठीक है, और उधर से क्या आता था, उधर से तो तांबा या सोना लाया जाता था। दक्षिण से, ठीक है, उल्टा दक्षिण से सोना चांदी जाया जाता था, तो सोना तांबा आता था, जबकि इधर से नमक जाता था। बारहवीं शताब्दी तक यहाँ के लोग जो थे इस्लाम ग्रहण कर चुके थे और समाज में मात्र सत्तात्मक था। जो समाज था एक सत्तात्मक व्यवस्था के तौर पे विकसित होना था। ग्राम के अंदर में जो ग्राम प्रधान मुखिया हुआ था, ग्राम के ऊपर गोत्र होता था, ग्राम को मिलाकर प्रांत बनता था। आम जनता साम्राज्य के लिए उत्पादन का काम करती थी। जो आम जनता थी वो उत्पादन के लिए का उत्पादन का काम करती थी। खेती में पशुओं को खनन, शिल्प आदि का काम होता था। माले साम्राज्य सोने के लिए प्रसिद्ध था। जो अफ्रीका का जो माले साम्राज्य था वो सोने के लिए प्रसिद्ध था। उस क्षेत्र को बाजरा, बीन्स और चावल की मुख्य फसलें हुआ करती थी। सिंचाई का कार्य वर्षा और नदियों से होता था। सिंचाई के लिए प्रमुख आधार, क्योंकि देखो जब वहां पे हम कह रहे हैं कि कृषि व्यवस्था अच्छी थी तो वहां पे सिंचाई मेन कारण बनता है कृषि व्यवस्था को विकसित करने के लिए, जहां पे जिसकी डिपेंडेंसी किस पे होती थी, वर्षा और नदियों के ऊपर में डिपेंडेंसी देखी जाती थी। ग्रामीण आबादी जो था आ, आ, काफी सघन देखी जाती थी, सघन अच्छी आबादी देखी जाती थी। शहरों के अंदर में भी अच्छी खासी आबादी रहती थी। शहर में जो शिल्प व्यवस्था था वो साथ साथ में विभिन्न प्रकार के धातुओं का कार्य करता था। दक्षिणी अफ्रीका की अर्थव्यवस्था की मिश्रित खेती अर्थव्यवस्था के तौर पर जानी जाती थी। मिश्रित खेती में कृषि एवं धातु कर्म के साथ साथ पशुपालन एवं शिकार और संग्रहण भी शामिल था। देखो जब हम बात करते हैं अफ्रीका की अर्थव्यवस्था के बारे में तो मिश्रित अर्थव्यवस्था होने के कारण से क्या हुआ कि वहां पे वर्षाई विभिन्न विभिन्नताएं देखने के लिए मिलती हैं, जहाँ पे पशुपालन भी होता है, कृषि भी होता है, ठीक है, संग्रहण भी होता है और शिकार भी किया जाता था और धातु कर्मों का उपयोग भी किया जाता था। बंतु लोग मैग्नाइट भी निकाला करते थे। मैग्नाइट एक प्रकार का पदार्थ हो गया जो जमीन से निकाला जाता था और ये लोग तांबे का उपयोग करना भी जानते थे। यहाँ के लोग अर्थव्यवस्था का आधार पशु था, जो मेन अर्थव्यवस्था के आधार पर पशु को देखा करते थे। यहाँ के लोग पशुधन, यहाँ के लोगों का जो प्रमुख धन होता था पशु को अपने धन के समान मानते थे। अकाल के समय में उन्हीं का उपयोग होता था। पशुधन होता क्या है, जैसे किसी व्यक्ति ने किसी जानवर को पाला, भेड़ बकरी गाय किसी को पाला, तो जब भी अकाल पड़ा या कभी ऐसी व्यवस्था आई जहां पर उनके पास खाना नहीं है, भोजन नहीं है, तो उसका वो उपयोग कर पाते थे, खरीदने बेचने के लिए उपयोग कर पाते थे। ठीक है, भारत के अंदर में आज भी बहुत से जगह पे, मतलब मान के चलो 80-90% जो ग्रामीण क्षेत्र है वहां पे पशुओं को पशुधन के समान माना जाता है। ये नहीं कि कुत्ता बिल्ली पाल लिए तो वो, पर वो भी आज के समय में देखोगे बड़े बड़े व्यापार होते, कुत्ता बिल्ली चूहा, ठीक है, उनके बेसिस पे व्यापार किए जाते हैं, जहाँ पे खरीद बिक्री होती है, वो भी एक पशुधन के समान ही देखा जाता है। बट वहां पे आज के समय में उस एंगल को छोड़ दिया जाए तो ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर में जितने भी हैं, गाय पालक हैं, चाहे भेड़ पालक हैं, चाहे बकरी पालक हैं, तो वो उनको पशुधन के तौर पे देखते हैं कि जरूरत के समय उसको मार के खा सकते हैं, ऐसा जरूरत पड़ा तो उसको बेच कर खा सकते हैं। तो अलग अलग तरीके से उसको पशुधन के तौर पे उपयोग किया जाता है। ठीक है, पत्नी प्राप्त करने के लिए पशुधन आवश्यक होता था। अगर आप कभी भी शादी करने जा रहे हो तो वहां पे सबसे पहले आपको देखा जाता था कि आपके पास धन किस प्रकार का है। तो धन ये मतलब नहीं देखा जाता था कि आपका बैंक बैलेंस कितना है, आपके घर में सोना चांदी कितना है, ये नहीं देखा जाता था। वहां पे पशुधन मेन रहता था। दुल्हन का मूल्य केवल पशु के रूप में ही होता था। आप अगर किसी लड़की से बोले भैया मुझे शादी करना है, तो लड़की का पिताजी क्या बोलते थे? आज के समय में क्या होता है कि बेटे आपकी सैलरी कितनी है, आप गवर्नमेंट जॉब में हो प्राइवेट जॉब में हो, कहाँ पे काम करते हो, ये नॉर्मली ये देखा जाता है, सैलरी स्लिप दिखाओ, ये चीजें होती हैं। पर उस टाइम पे क्या होता था कि भैया आपके घर में कितने जानवर हैं। मुझे कई बार मतलब मैं अपने घर की स्टोरी बताऊं तो आपको, जो मेरे घर के दादा हैं या मेरे जो दादी थी, नाना थे, नानी थी, वो बताते थे कि जब उनके टाइम पे देखने गए लड़की को या जो भी लड़का देखने गए, तो इस तरीके से देखा जाता था कि उनके घर में कितनी बैल बंधी हुई है। बैल बंधी हुई है मतलब क्या, अगर किसी के घर में चार बैल बंधी हुई है मतलब क्या, वो चार बैल उनके खेत को जोतने का काम करती होगी, मतलब कितना खेत है। किसी के घर में दस बैल बंधी हुई है मतलब क्या, अगर दस दस बैल रख रखा है, बैल से ही खेत जोता जाता था, अगर दस बैल रख रखा है उसने तो मतलब क्या वो खेत कितना बड़ा होगा, कितना सारा खेत होगा, ये देखा जाता था। आप किसी के घर में जाओगे पंजाब में, बिहार में, उसके घर में अगर खेत जोतने वाला ट्रैक्टर है, एक की जगह पे पंद्रह बीस ट्रैक्टर खड़ा है, तो आप समझोगे ना कि उसका खेत जोतने का काम कितना होगा। अगर ये इतना सारा काम कर रहा है तो इसके पास पैसा कितना होगा, अगर ये पैसा इतना है तो इसके पास खेत कितना होगा, खेत इतना है तो इसका संपत्ति कितना होगा, टर्नओवर कितना होगा, ये अंदाजा लगाओगे ना आप इस तरीके से। तो सेम इस तरीके से पशुधन का अंदाजा लगाया जाता था, उसी के बेसिस पे दुल्हन का मूल्य निकाला जाता था। खोई खोई समाज का जो था ना, समाज सबसे धनी वर्गों में आता था। वो जो यहाँ के बंतू लोग थे, झाड़ियों को साफ करके खेती योग्य बनाते थे। पशु पुरुष पशुधन को देखकर देखरेख करता था, पुरुष जो था पशुधन का देखरेख करता था। बच्चा दस वर्ष की उम्र में काम करना प्रारंभ कर देता था। पुरुष जो बुजुर्ग पुरुष होते थे चिकित्सा, पुरोहित आदि के काम किया करते थे। महिलाएं भी खेती में साथ देती थी। पुरुष जंगल को साफ करके खेती योग्य बनाता था और वहां पे खेती का काम करता था। उसके बाद खेती का काम महिलाएं भी किया करती थी, परंतु महिलाएं पुरुष के अधीन होती थी, पुरुष के अंडर में वो कार्य करती थी। दक्षिण अफ्रीका के अंदर में बंतु भाषी जो समाज था वो दुल्हन का मूल्य एक अनूठी परंपरा के तौर पे देखती है और दुल्हन का मूल्य लगाना आवश्यक हो जाता था। शादी के बाद महिला पीहर जाकर काम संभाला करती थी। ऐसा नहीं होता था कि सिर्फ वो अपने घर में ही काम करती थी, जब वो शादी होता था उसके बाद भी वहां पे कार्य करती थी। महिला शादी के लिए ससुराल वालों को दुल्हन का मूल्य देना होता था, ठीक है। जो भी ससुराल वाले हैं, अगर किसी की शादी हो रहा है तो उसके बदले में उसका दुल्हन का मूल्य चुकाना पड़ता था। एक तरह से आप यहाँ पे दो प्रोस्पेक्टिव निकलते हैं। पहला तो ये, पहला प्रोस्पेक्टिव ये निकलता है कि जब लड़की का फादर जब जाता है शादी के लिए तो वहां पे ये देखता है कि लड़के के फैमिली में, बॉय की फैमिली में कितनी धन संपदा है, ठीक है, पशुधन किस प्रकार का है, उसके बेसिस पे शादी करता है कि मेरी लड़की खुश रहे। दूसरा यहाँ पे आइडियोलॉजी आता है कि जब एक लड़की का फादर जाता है लड़के के यहाँ पर, तो वहां पे तय करता है कि भैया तुम मुझे कितनी संपदा वापस दोगे, कितना तिलक दोगे मेरी लड़की के लिए, उसके बेसिस पे यहाँ पे शादी की जाता है। इंडिया के अंदर में कई जगह पे अभी भी इस चीजों को देखा जाता है, बट नॉर्मली ज्यादातर जगह पे उल्टा है, उल्टा नहीं सीधा कह सकते हो यहाँ पे। जैसे मैं बिहार से बिलोंग करता हूँ और आसपास का जो भी क्षेत्र है जिनकी मैं जानकारी है, वहां पे जो डॉरी सिस्टम दहेज पड़ता है, वहां पे क्या लड़की वाले लड़के को देते हैं, ये माना जाता है, पर इलीगल है, पर वहां पे अभी भी चलता है, खुलेआम चलता है, ठीक है। हमें उसका खुलकर विरोध करना चाहिए, खुद की अपने सक्षम बनना चाहिए कि हमें किसी किसी से लेने की जरूरत ना पड़े, भीख मांगने की जरूरत ना पड़े, बट अभी भी चीजें चलती हैं। तो यहाँ पे हम अफ्रीका के अंदर में बात क्या करते हैं, तो दो पर्सपेक्टिव आ जाता है। पहला तो ये सक्षमता देखना कि भैया ये लड़का मेरी लड़की के लिए सक्षम है या नहीं है, मेरी लड़की को खिला पिला सकता है या नहीं है, उसके पास पशुधन है या नहीं है, ये देखना। दूसरा पर्सपेक्टिव ये आता है कि वो मेरी लड़की के बदले में कितना देगा, ये भी देखा जाता था, ठीक है। दुल्हन का जो मूल्य होता था पशुधन के समान माना जाता था, पशु से तोला जाता था।
जिन पुरुषों के पास ज़्यादा पशुधन होता था, दुल्हन के माता पिता उसे अपनी बेटी शादी के लिए कर, करना चाहते थे, उसी से करते थे, ताकि दुल्हन के मूल्य के रूप में ज़्यादा पशुधन मिल सके, मतलब वही उसके बदले में उन्हें जो पशु मिल सके, ये माना जाता था। अधिकांश समुदाय में राजा या सरदार होते थे, ठीक है, ये सब जो प्रक्रिया होती थी राजा और सरदारों के तौर पे देखा जाता था। राज्य के सरदारों की यह अपेक्षा की जाती थी कि वो अच्छी फसल और अच्छी वर्षा करवाए। जो सरदार हुआ करते थे उनसे ये उम्मीद करते थे कि वो अच्छी वर्षा करवा सके, अच्छी फसल पैदा करवा सके, ये मानी जाती थी। सरदारों के परिवारों को अंतर्विवाह होना होने से राजनीतिक व्यवस्था छोटा होता चला गया। अंतर्विवाह क्या मतलब क्या, पहले क्या होता था, जैसे एक अंतर्विवाह, ये वाला टॉपिक भी बहुत बड़ा है। कहने का मतलब क्या कि जैसे आ, मैं मान लो एक बंदा है ए, उसने शादी किससे किया, अलग फैमिली में अलग जगह पे किया, या फिर मैं अपना एग्जांपल लेके चलता हूँ, मेरी शादी हुई, ठीक है, मैं अगर अपने घर में ही शादी करता तो एक नया परिवार को मैं जोड़ नहीं पाता, मेरी फैमिली लिमिटेड ही रहती, ठीक है। बट अगर मैंने एक नए परिवार से शादी किया, नए अननोन बंदे से, अननोन फैमिली से शादी करी, तो क्या हुआ, अब जो मेरा परिवार पहले पांच पांच अलग अलग ग्रुप का परिवार था, जिसमें मैं हो गया, मेरे चाचा हो गए, मेरे मामा हो गए, मैं ऐसा करके मतलब पांच लोग, पांच ग्रुप का परिवार था, ठीक है, लोग नहीं ग्रुप का परिवार था, हर ग्रुप में पांच चार जो भी मेंबर है उस तरीके से, तो पांच ग्रुप का परिवार था। अब मैंने दूसरे ग्रुप में जुड़ा तो उनके ग्रुप में भी मान लो चार, उनके घर में भी चार ग्रुप का परिवार है, तो अब हमारा और उनका मिलन हुआ तो पांच चार नौ, टोटल हमारा पकड़ कितना हो गया, नौ लोगों पे, नौ ग्रुप पे पकड़ हो गया, ठीक है। नौ में से मान लो चलो हम इनके चार को नहीं भी जानते तो एक को तो जानते हैं, तो हमारा एक तो बढ़ा, पर अगर हम अपने फैमिली में ही अंतर्विवाह करते तो हमारा वो तो नहीं रहता, ठीक है। मान लो एक जैसे मोमडन्स के अंदर में होता है, इस्लाम धर्म के अंदर में होता है कि कोई भी लड़का अपने मामा की लड़की से कर सकता है, अपनी मतलब जैसे भी, I don't know about that, but उनमें इस तरीके से होता है। तो उसमें क्या होता है कि उनके जो परिवार जो व्यवस्था है, राजनीतिक व्यवस्था देखोगे तो विकसित नहीं हो पाती है, राजनीतिक पकड़ जो समाज के अंदर में जो पकड़ होनी चाहिए वो विकसित नहीं हो पाती है, वो अंतर्विवाह के अंदर में एक जगह पे सीमित होते हुए दिखते हैं। तो वो चीजें यहाँ पे देखी जाती है, सरदारों के अंदर में देखा गया। सरदार बनने के लिए पशुधन होना आवश्यक होता था, ठीक है। अगर पशुधन है तब आप सरदार के लिए सक्षम हो सकते हो, सरदार के लिए वहां पे पार्टिसिपेट कर सकते हो, ये भी देखा जाता था, ठीक है। समझ में आता है दोस्तों। यहाँ पे हमारा वीडियो ये खत्म होता है। लास्ट टाइम जब मैंने ये वाला चैप्टर करवाया था, जो आपका एनुअल मोड वाला अगर आप देखोगे MHI-101 के अंदर में, ठीक है, तो MHI-01 के अंदर में, तो वहां पे 9 मिनट के अंदर में पूरा चैप्टर खत्म हो गया था, जहां पे मैंने मिस्र के बारे में थोड़ा सा बताया था और थोड़ा सा पशुधन के बारे में बताया था, इवन इनफ था वहां पे। पर इस बार मैंने सोचा कि थोड़ा सा बड़े डिटेल में बताना है। अगर क्वेश्चन बनकर आता है पशुधन का या कोई भी, यहाँ पे नॉर्मली दो ही क्वेश्चन बनते हैं अफ्रीका या मिस्र से, तो आपको पूरा पूरा यहाँ पे डिफाइन करना होगा, जिसके बेसिस पे अच्छे नंबर बन जाते हैं। साथ साथ में यहाँ पे वीडियो एंड होते होते मैं एक रिक्वेस्ट करूंगा सभी व्यूअर से, अगर हमारी वीडियो आपको हेल्पफुल लग रही है तो आप हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, दोनों चैनल को सब्सक्राइब करें। नब इन्फो पे आपको जितने भी कॉलेज से रिलेटेड अपडेट है, आपके एग्जाम से रिलेटेड अपडेट है, असाइनमेंट से रिलेटेड अपडेट है, वो टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। साथ साथ में आपका जो आपके सिलेबस से रिलेटेड अपडेट है, जो भी आपके क्लास से रिलेटेड अपडेट है, आपका सिलेबस कंप्लीट करना, एग्जाम कंप्लीट करना, उसकी जो अपडेट है The E Nub के ऊपर में आपको टाइम टू टाइम मिलता रहेगा, तो उन दोनों को सब्सक्राइब जरूर करें। अभी मैंने पीछे चेक करा था, अपने एनालाइज करा था चैनल को, तो ऐसे 90% आप ये कह सकते हो ऐसे व्यूवर्स थे जो देखते हैं वीडियो को लास्ट तक देखते हैं, अच्छे खासे वॉचिंग टाइम है, बट वो सब्सक्राइब नहीं करते। तो एक थोड़ा सा डिमोटिवेशन आता है कि यार क्या मेहनत करना, ठीक है। तो आपके लिए हम मेहनत कर रहे हैं, अगर आपको हमारी वीडियो वैल्यूबल लगती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे हम मोटिवेशन मोटिवेट हो और अच्छे से मेहनत करके आपके लिए वीडियो बना सके। तो यहाँ पर वीडियो मैं एंड करूँगा। अगर आपके माइंड में कोई भी क्वेश्चन हो, डाउट हो, कन्फ्यूजन हो, तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर में अपना क्वेश्चन रेज कर सकते हो। यहाँ वीडियो एंड करते हैं। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.